स्वागत है एक बार फिर आपका अपने ही चैनल HatkePredictor में। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो शीन स्पोर्ट्स टीम और KNI वुमेन्स का जो मैच यहाँ पे हो रहा है। लाइनअप्स 99% चांसेस अब दोस्त नहीं आएगा। अदर टी ट्वेंटी मैच है, जो प्लेयर मतलब ग्राउंड पे कुछ भी पॉइंट्स देगा, मतलब रन्स करके या विकेट्स लेके या फिर कैच पकड़ के, उन्हीं का पॉइंट्स ड्रीम इलेवन वगैरह पे ऐड होगा। बाकी जो प्लेयर्स मतलब रहेंगे इलेवन में, फील्ड पे भी रहेंगे, लेकिन कुछ मतलब कुछ किए नहीं, बैटिंग बॉलिंग या फील्डिंग में भी कैच वगैरह नहीं पकड़ा, तो उनका पॉइंट्स आपको अपडेट होते हुए नहीं दिखेगा। तो रिस्क रहेगा इन मैचेस में खेलने के लिए। एक तो लाइनअप्स नहीं आएगा और बता नहीं सकते कि कौन कौन प्लेयर्स यहाँ से खेल सकता है। मैं आपको सारा स्टैट्स मैं यहाँ पे दे दिया है, थोड़ा जल्दी से इसके बारे में बात कर लेते हैं। जो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं वो भी मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। कुछ भी अगर फाइनल अपडेट रहेगा तो टेलीग्राम पे भी दे दूंगा लास्ट पाँच मिनट के अंदर, तब तक आप वीडियो देख सकते हो। शीन स्पोर्ट्स का टीम का प्लेयर स्टैट्स यहाँ पे दिया हुआ है। जेमिया रॉड्रिग्यूज, दीप्ति शर्मा, राजेश्वरी गायकवाड़, ये तीन जो है इंडिया वुमेन्स के प्लेयर्स हैं, तो ये तीन आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ से रहेंगे। आप कंफर्म कह नहीं सकते कि ये तीन खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। थोड़ा मैं सर्च करूंगा कल का जो इनका मैचेस है उसके बारे में अच्छा अपडेट देने की कोशिश आपको करूंगा। उसके बाद यहाँ से वृंदा दिनेश ओपन कर सकती है रॉड्रिग्यूज के साथ। उसके बाद कृषिका रेड्डी, प्रत्युषा कुमार, सिमरन हेनरी, चंदसी कृष्णमूर्ति, रक्षिता कृष्णप्पा, सलोनी और निर्मिता आपको खेलते हुए दिख सकते हैं। विकेट कीपिंग प्लेयर से देखो Pratyusha Kumar one down batting कर सकती है, यहाँ पे मैंने दिया है। और यहाँ पे जो ओपनर्स इनके हैं, मतलब जो क्लब लेवल पे ये लोग ओपन किए हैं, उनका मैंने यहाँ पे दिया हुआ है। और ये जो है वन डाउन पे कर सकती है, थर्टी टू की इसकी एवरेज है, बाय चौबीस मैचेस बाईस इनिंग्स फाइव फिफ्टी नाइन रन इसने किए हैं। जानवी ने ट्वेंटी नाइन मैचेस उन्नीस इनिंग्स टू फिफ्टी फोर रन एटीन के एवरेज से अगर खेलेगी तो ओपन करने के चांसेस है। यहाँ पे जेमिया रॉड्रिग्यूज भी है, तो ये भी एक ओपनर है, तो ये अगर खेलती है तो ये श्योर शॉट ओपनर रहेगी। यहाँ पे मस्ट पिक प्लेयर है, इसको ड्रॉप नहीं करना है। अगर लाइनअप्स मिल जाएगा बढ़िया रहेगा, अगर ये लाइनअप्स आ गया, ये खेल रही है तो इसको लेकर चलना ही है। उसके बाद वृंदा दिनेश, ये भी एक बहुत अच्छी मतलब फॉर्म में भी चल रही है। इनका रिसेंट स्कोर भी मैं अपडेट कर देता, लेकिन टाइम नहीं है मेरे पास, तो मैंने रिसेंट स्कोर्स नहीं दिए। नेक्स्ट मैच में मैं आपको रिसेंट स्कोर्स भी इनका दे दूंगा। उसके बाद चंदसी कृष्णमूर्ति जरूरत पड़ने पर बॉलिंग भी कर सकती है, पंद्रह इनिंग्स में बॉलिंग की है, आठ विकेट लिया है। कृष्णा रेड्डी ने मतलब ये भी ओपन कर सकती है, कृषिका रेड्डी अगर खेलती है तो। Thirty seven, thirty seven, six ninety five run, बाईस पॉइंट फोर टू की एवरेज है। ये जो स्टैट्स यहाँ पे मैं दे रहा हूँ ना, ये टी ट्वेंटी का नहीं है, ये ओवरऑल मतलब सब कुछ मिला हुआ है इसमें, यानी कि मान लो टेस्ट है, ओडीडी है और टी ट्वेंटी है, सारे मैचेस इसमें मिले हुए हैं। मैं नेक्स्ट मैच से आपको टी ट्वेंटी का रिसेंट परफॉर्मेंस अलग से मैं आपको दे दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो सिमरन हेनरी, सिमरन हेनरी नीचे बैटिंग करेगी, लेकिन बैट्समैन बहुत अच्छी है, रन्स आपको ज़्यादा करते हुए दिख जाएगी। ज़्यादातर इसने टेस्ट में खेला है तो रन्स यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा दिख रहा है। टी ट्वेंटीज़ में मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करती है, लेकिन टी ट्वेंटीज़ में भी इसका परफॉर्मेंस अच्छा है सिमरन हेनरी का।
उसके बाद यहाँ पे allrounder section, Deepti Sharma must pick option, Padmaja Elutla और अनुश्री का कोई स्टैट्स मुझे मिला नहीं। अन्या सुभाष 11 मैचेस 4 इनिंग्स 2 विकेट, निर्मिता 41 मैचेस 28 इनिंग्स 252 रन्स निर्मिता ने किया, 33 इनिंग्स में 24 विकेट्स भी इसने लिया हुआ है। राइट आर्म मीडियम बॉलर है। उसके बाद रक्षिता कृष्णप्पा और निरंजना नागराजन, इन दोनों का भी स्टैट्स कोई है नहीं। राजेश्वरी गायकवाड़ है जो कि एक मस्ट पिक ऑप्शन आपके लिए रहेगी। Slow left arm orthodox bowler है, इंडिया वुमेन्स को रिप्रेजेंट करती है। सवी सुरेंद्रा, स्नेहा जगदीश दोनों डिसेंट ऑप्शंस रहेंगे। सलोनी आपके लिए बैटिंग बॉलिंग दोनों का काम कर सकती है, रन्स भी किया है प्लस विकेट्स भी लिया है इसने अपने करियर में। अब यहाँ पे बात करें किन्हीं आर आर स्पोर्ट्स टीम की। अब किन्हीं आर आर स्पोर्ट्स टीम में क्या हुआ देखो, एक तो है यहाँ से पूनम राउत, वी आर वनीता, आपने इसका नाम तो नहीं सुना होगा लेकिन ये एक बहुत पुरानी प्लेयर थी इंडियन वुमेन्स क्रिकेट की, लेकिन अभी ये टीम में नहीं है, इसकी जगह पे मतलब इसको रिप्लेस कर दिया गया, फॉर्म अच्छा अच्छा नहीं चल रहा था तो इसको इसकी जगह पे दूसरों को चांसेस मिल चुका है। एक तो है Poonam Raut, we are Vanita, Nuzhat Parween, Arundhati Reddy, Radha Yadav. ये जो चार प्लेयर हैं ये इंडिया वुमेन को रिप्रेजेंट करते हैं या फिर कर चुके हैं, ठीक है, ये कर चुकी है, ये सब करते हैं, अभी भी प्लेयर्स हैं इंडिया वुमेन्स के। उसके बाद यहाँ पे ओपन करते हुए ये दोनों दिख सकते हैं, पूनम राउत और वी आर वनीता. उसके बाद रोशनी खान, सौम्या गौड़ा, चंदू वीराम, मिथिला विनोद, नुजहत परवीन, प्रत्युषा चल्लूरू, अरुंधति रेड्डी, राधा यादव और बी तेजस्विनी। एक चीज़ यहाँ पे हो सकती है, ये जो मिथिला विनोद है ये ऊपर आ सकती है, रोशनी खान नीचे जा सकती है। अब देखना पड़ेगा मिथिला विनोद कहाँ पे बैटिंग करेगी। उसके बाद यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में नुजहत परवीन, ये इसका टी ट्वेंटी का स्टैट्स है, इंडिया वुमेन को रिप्रेजेंट करती है तो सीधी सीधी बात है बहुत अच्छी प्लेयर है, लेकिन इससे अच्छी हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में प्रत्युषा है जो कि अपोजिट टीम की है। अब यहाँ पे सौम्या वर्मा उतनी कुछ खास नहीं है, अगर खेलती भी है तो। पूनम राउत ओपन कर सकती है, क्लब में इसका एक मैच में 32 रन है और टी ट्वेंटी आई में 719 रन 31 मैचेस में है। उसके बाद वी आर वनीता, इसका भी डिसेंट रिकॉर्ड है, 15 मैचेस में 216 run. Roshni Kiran top order batting कर सकती है, प्लस आपको बॉलिंग भी ज़रूरत पड़ने पे करेगी। बहुत सारे मैचेस में सिर्फ 9 इनिंग्स में बॉलिंग किया तो बॉलिंग से नहीं बैटिंग से डिसेंट परफॉर्मेंस आपको दे सकती है रोशनी कृष्ण। उसके बाद श्लोका किशोर बाबू का स्टैट्स नहीं मिला। शिशिरा गौड़ा 20 मैचेस 15 इनिंग्स 140 रन, 12 इनिंग्स में 40 विकेट इसने लिया हुआ है शिशिरा गौड़ा ने, देख सकते हो मतलब विकेट सेक्शन में बहुत आगे है शिशिरा गौड़ा। उसके बाद यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन, मिथिला विनोद जो है मतलब बैटिंग से थोड़ा बहुत डिसेंट परफॉर्मेंस है, 23 की एवरेज है, लेकिन बॉलिंग से भी अच्छी है, 53 52 एक डिसेंट ऑप्शन आपके लिए रहेगी, मतलब डिसेंट पॉइंट्स आपको स्कोर करके दे सकती है। उसके बाद सौम्या गौड़ा है जो कि 45 मैचेस में 1100 रन, 30.46 की एवरेज, 42 इनिंग्स में 38 विकेट्स इसने लिया है। चंदू वीराम ने भी डिसेंट परफॉर्मेंस यहाँ पे दिया है। प्रज्ञा किशोर बाबू का भी स्टैट्स नहीं मिला। उसके बाद दिशा मोहन है, एक मैच में इसने खेला था लेकिन इसका कोई रोल ही नहीं था उस मैच में। उसके बाद Radha Yadav, slow left arm orthodox, must pick option, must pick player है, इंडिया को रिप्रेजेंट करती है, इंडिया वुमेन्स को। प्रतीशा चल्लूरू कैप्टनसी करेगी मेरे हिसाब से इस टीम की। 16 मैचेस में 15 इनिंग्स 20 विकेट। अरुंधति रेड्डी, इसको भी लेकर चलना ही है। देवस्मिता दत्ता एक मैच में 0 विकेट।
उसके बाद यहाँ पे Rajeshwari Gayakwad right arm off break bowler है, 16 मैचेस 15 इनिंग्स 8 wicket. B G Tejaswini right arm leg break bowler, batting से भी आपको पॉइंट दे सकती है। और अर्चिता यू भंडारी जो है उसका कोई स्टैट्स मेरे पास अभी के लिए अवेलेबल नहीं है। अब यहाँ पे एक बार बस जल्दी से बात कर लेते हैं यहाँ पे ड्रीम इलेवन टीम की। देखो हमारे पास जो है ना ऑप्शंस बहुत है यहाँ पे। अब यहाँ से मैं एक एक करके आपको बता दूंगा। नुजहत परवीन और पी कुमार, ये दो प्लेयर्स आप लेकर चल सकते हो। ये दोनों उतने कुछ खास है नहीं, इन दोनों में से किसी एक को पिक कर सकते हो। एक तो है ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेगी, ये नीचे बैटिंग करेगी, तो ये एक अच्छी ऑप्शन है यहाँ से पी कुमार की। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ है, नुजहत परवीन जो है ना यहाँ पे ये प्लेयर विकेट कीपिंग से आपको ज़्यादा पॉइंट्स दे सकती है क्योंकि विकेट कीपर बहुत अच्छी है नुजहत परवीन। उसके बाद यहाँ पे जेमिया रॉड्रिग्यूस, पूनम राउत और वी आर वनीता, ये तीन तो मस्ट पिक प्लेयर्स है, लेना ही है। उसके बाद आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे हैं। आर किरण है, किशोर बाबू है, वी दिनेश है, सी कृष्णमूर्ति है, यस गौड़ा है, यहाँ से के रेड्डी है और यस हेनरी है। हेनरी जो है नीचे बैटिंग करेगी, के रेड्डी ओपन कर सकती है, यस गौड़ा ऊपर आ सकती है, कृष्णमूर्ति बॉलिंग भी कर सकती है। उसके बाद वी दिनेश और किशोर बाबू, किशोर बाबू का तो स्टैट्स नहीं है, वी दिनेश भी डिसेंट ऑप्शन आपके लिए हो सकती है। अब यहाँ से हम एक काम करते हैं, हम फिलहाल के लिए कृष्णमूर्ति को ले लेते हैं। अब यहाँ से allrounder section, Deepti Sharma, M Vinod, ये दोनों यहाँ से मस्ट पिक ऑप्शन है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया यस गौड़ा को, ठीक है, क्योंकि यस गौड़ा के अलावा मुझे कोई यहाँ पे उतना मतलब खास लगा नहीं। ये एक ऑप्शन है आपके पास निर्मिता का, ले सकते हो निर्मिता को, फिलहाल के लिए यस गौड़ा को यहाँ ले लेते हैं। यहाँ से राधा यादव, राजेश्वरी गायकवाड़, अरुंधति रेड्डी, ये तीन प्लेयर जो हैं इनको लेकर चलना ही है, ठीक है। इन ती, ये तीन प्लेयर्स, ये प्लेयर, ये तीन प्लेयर, मतलब ये ती, ये सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी जो है वो आप रोटेट कर सकते हो, बाकी जो भी प्लेयर्स हैं उनको आप रोटेट कर सकते हो। अब यहाँ पे कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो कैप्टन आप दीप्ति शर्मा को कर सकते हो, अरुंधति रेड्डी है, राधा यादव है, राजेश्वरी गायकवाड़ है। ये बॉलर्स ऐसे हैं ना भाई, गुच्छों में विकेट उठा ले जाते हैं, मतलब बहुत तंग करते हैं इंटरनेशनल सर्किट में भी। जब इंटरनेशनल प्लेयर्स इनसे परेशान है तो डोमेस्टिक प्लेयर्स की क्या बात है, इनके सामने परेशान तो करते हुए दिख ही जाएंगे। इनको आप कैप्टन कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे दीप्ति शर्मा का एक अच्छा ऑप्शन है। उसके बाद भी आपके पास और दो ऑप्शंस हैं जो कि पूनम राउत और जेमिया रॉड्रिग्यूस का। ये सब प्लेयर्स को आप कैप्टन वाइस कैप्टन करके चल सकते हो। फिलहाल के लिए कैप्टन दीप्ति शर्मा और वाइस कैप्टन हम जाएंगे राजेश्वरी गायकवाड़ के साथ, या फिर राधा यादव के साथ भी जा सकते हो। आप फिलहाल के लिए ये टीम मान के चलो, ये डेमो टीम है। आप अपनी टीम स्टैट्स वगैरह मैंने आपको दे दिया है, वो सब देख के आप अपनी टीम बना सकते हो। टाइम भी कम है हमारे पास, सिर्फ 29 मिनट्स बचा है, तो जल्दी से वीडियो इसीलिए मैंने कर दिया। बहुत लोगों का मतलब ये था कि वीडियो चाहिए इस मैच का, मैंने देखा नहीं था, अगर देखा होता तो आपको जल्दी ही वीडियो में दे देता। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको मतलब पसंद आया होगा। यहाँ पे फिर से बता देता हूँ, ये जो मैंने बोल्ड किया हुआ है ये प्लेयर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये रिप्रेजेंट करते हैं अपनी कंट्री को, ठीक है। पुनर Poonam Raut, we are Vanita, Nuzhat Parween, Arundhati Reddy, Radha Yadav, in players में से ही सेलेक्ट करने की कोशिश करना। लेकिन एक चीज़ याद रखना, ये प्लेयर्स खेलेंगे या नहीं खेलेंगे बताना बहुत मुश्किल है, क्योंकि मैंने इनका ज़्यादा रिसर्च अभी किया नहीं है। मैं ज़्यादा रिसर्च करके मैं आपको जो भी अपडेट रहेगा कल के मैचेस से मैं आपको देना चालू कर दूंगा इन वुमेन्स का भी। उसके बाद एक और चीज़ यहाँ पे बताना चाहता था, यहाँ पे देखो जेमिया रॉड्रिग्यूस का ये टी ट्वेंटी I का स्टैट्स है, और जो जो प्लेयर्स आपको यहाँ पे दिखेगा ना, जेमिया रॉड्रिग्यूस, दीप्ति शर्मा, राजेश्वरी गायकवाड़, इन सबका मैंने जो स्टैट्स यहाँ पे दिया हुआ है वो टी ट्वेंटी आईज का है, और बाकी प्लेयर्स का क्लब लेवल का है। इसीलिए यहाँ पे एक दो मैंने मेंशन भी किए हैं क्लब का, जिसका मुझे मिला वो भी मैंने दिया है, प्लस टी ट्वेंटीज़ का भी मैंने दिया हुआ है। थोड़े प्लेयर्स पे मैंने टी ट्वेंटी आइस नहीं दिया है, तो याद रखना टी ट्वेंटी आइस का भी स्टैट्स मैंने आपको दिया है, जो जो यहाँ पे इंडिया को रिप्रेजेंट कर चुके हैं, ठीक है। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।